आज पूरे भारत में रेल रोको आंदोलन की तर्च पर बोकारो स्टेल सिटी में भी रेल रोको आंदोलन होना था क्योंकि 17 फरवरी को ही CPIM की महिला नेता अपोर्ट सानसर ब्रंदा करात ने रेलवे रोखो आंदोलन को सफल बनाने के लिए बुकारो के CPIM के सदस्यों से अपील भी की थी उन्होंने कहा था कि किसान भाईयों के समर्थन में रेल लोको आंदोलन में उनकी पार्टी के सभी कारी करता उनका साथ देगे लेकिन आज बुकारो स्टील स्टील स्टेशन में इस रेल लोको आंदोलन का कोई असर नहीं दिखा आज बारा बजे दिन चार बजे शाम तक के लिए रेलों को आंदोलन होना था लेकिन कोई आंदोलन कारी बोकारो स्टिल सिटी स्टेशन पर नजर नहीं आया बोकारो से सचीदानन मिश्रा के रिपोर्ट नमस्कार मैं सचीदानन मिश्रा कैमरामेन नवेंदु कुमार मिश्रा के साथ इस समय मैं बोकारो स्टिल सिटी स्टेशन पर हूँ और तीन के लगभग एक बज कर डस मिनट होने वाले हैं और ऐसी स्थिती में मैं ये न्यूज दिखा रहा हूँ आज रेल रोको अभियान चल रहा है लेकिन यहाँ पर बिलकुल शांती है कोई भी रेल रोकने वाले नहीं है ये अंदोलन चल रहा है लेकिन यहाँ पर इस अंदोलन का कोई असर नहीं दिख रहा है मैं दिखा रहा हूँ यह वर्दमान हटिया पैसिंजर जो की जा रही है प्लेटफोर्म पर यही ट्रेन है और यह ट्रेन अभी फिलाल हटिया तक यह किसी को कोई बाधा नहीं है बिल्कुल सुरक्षा चाक चौबंद और कहीं से कोई दिक्कत नहीं है अंदुलन का कोई असर नहीं और कोई भी यहाँ पर ड्रेल लोकनिक के लिए आगे नहीं आये हैं मैं दिखाना चाहूंगा यहाँ पर पूरे एस्टीशन पर धीर धीर लोग पसिंजर वगरा भी आ जा रहे हैं ट्रेन पकड़ेंगे यह लोग और किसी प्रकार का कोई ब्रवधान नहीं है यहाँ पर हर ट्रेने चल रही हैं झाल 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 यहाँ झाल